Hello everyone, welcome back. आज के इस वीडियो में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे दो स्टॉक के बारे में जो हमें यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा पैसा दिला सकता है आने वाले वीक में। दोनों स्टॉक का यहाँ पे चार्ट सेटअप ऐसा है कि ये एक ब्रेकआउट के आसपास खड़ा हुआ है, एक में वीकनेस है तो एक में यहाँ पे हाई चांस है कि ये एक अगर फेल ब्रेकआउट हुआ तो काफ़ी अच्छा सा आपको मुनाफा नीचे की साइड शॉर्ट में दे सकता है, यानी अगर आप पुट बाय कर सकते हो तो वहाँ पे आपको अच्छा सा प्रॉफिट मिल सकता है। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो जो पहला स्टॉक है यहाँ पे ultratech cement है। यहाँ पे आपको नोटिस क्या करना है कि ये अगर ट्रेंड लाइन आप देखते हो तो यहाँ पे काफ़ी नीचे से, यानी कि जून ट्वेंटी सेकंड से आ रहा है, उसको यहाँ अभी तक इसने ब्रेक नहीं किया है और इसके आसपास आके सपोर्ट ले रहा है, यानी अगर ये दूर जाता है तो वापस एक अटेम्प्ट करता है इसके पास आने का और वापस यहाँ पे बाउंस देता है। तो हमने काफ़ी टाइम हो गया है यहाँ पे ये एक भी अटेम्प्ट नहीं किया है और अभी देखेंगे तो आपको यहाँ पे आरएसआई नेगेटिव डाइवर्जन देखने को मिल रहा है। ये डब्ल्यू कट यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, हायर हाई हो रहा है और आपका आरएसआई यहाँ पे नेगेटिव है, वॉल्यूम हाई था जब ये कैंडल बना था यहाँ पे। और लास्ट चार दिन का अगर देखते हैं तो आपको यहाँ पे दो में वीकनेस देखने को मिल रहा है, यानी कि ये 7900 के आसपास आता है, आपको सेलिंग देखने को मिल जाता है। फ्राइडे भी एक अटेम्प्ट किया था 7947 का, पर वापस क्लोज हुआ है 7850, यानी 100 पॉइंट नीचे। शूटिंग स्टार कैंडल फिर से बना हुआ है। इसमें क्या ध्यान में रखना है आपको, 7830 का लेवल, अगर ये 7830 के नीचे सस्टेन कर जाता है, हमारा लो क्या है आज 7826, तो अब जैसे आपको देखना है कि 30 के नीचे जाता है आप शॉर्ट कर सकते हो, और अगर आपका क्लोजिंग 7820 के नीचे मिल जाता है तो आप उसको कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। तब आपका यहाँ पे पहला टारगेट आना चाहिए 7594, उसके बाद में यहाँ पे पहले सपोर्ट लेगा ये 7456, एक बाउंस आएगा, उसको रिजेक्शन मिला तो यहाँ तक आएगा। वर्स्ट कंडीशन आपको ये 7000 तक जाता हुआ दिख सकता है, क्योंकि यहाँ से जब ब्रेकआउट देगा वो यहाँ से बाउंस करके ये फिर कंप्लीट करने आएगा यहाँ तक का। पर आपका पहला क्या होगा, अगर यहाँ पे शॉर्ट किया है इस लेवल के आसपास आता है 7500 के आसपास, तो आपका यहाँ पे 50% प्रॉफिट बुक हो जाना चाहिए। फिर बाउंस के बाद फिर से रिजेक्शन मिलता है तो आप फिर से एंटर कर सकते हो with the small stop loss, और फिर आपका नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे ये होना चाहिए 7276 के आसपास, तो यहाँ पे आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो। ऑप्शन चेन का डेटा देखेंगे तो यहाँ पे आपको पुट में यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ये शॉर्ट हुआ है। सेकंड चीज यहाँ पे आपको क्या ध्यान में रखना है, कोई भी रीजन से अगर ये मार्केट आपको यानी सॉरी ये अल्ट्राटेक स्टॉक्स 7910 के ऊपर सस्टेन करता दिख गया 15 मिनट, तो फिर आपको ये भूल जाना है कि ये नीचे आएगा। ये यहाँ से एक क्विक मूव ऊपर की साइड भी दे सकता है 8200 तक का, तो वो ध्यान में रखना। 7910 के ऊपर सस्टेन कर गया, आप छोटा सा रिस्क लेना 60 पॉइंट का और आप उसको लॉन्ग करना for the target of 300, one is to five हमारा टारगेट रहेगा। इसको ध्यान, ये लेवल को ध्यान में रखना, 7910 नीचे में 7830। यहाँ पे देखेंगे तो 7900 पुट में आज सबसे ज़्यादा ओ आई क्रिएट किया गया है यहाँ पे, और इन द मनी 27,000 है और ये हमारा 7900 पे है। ऑपोजिट देखेंगे तो क्या है, हाईएस्ट ओ आई सेकंड हाईएस्ट यहाँ पे है। हाईएस्ट कहाँ पे, 8000 के। और सबसे ज़्यादा जो शॉर्ट हुआ है वो हुआ है यहाँ पे 33,000 हुआ है 7900 पे। तो दोनों साइड देखेंगे तो ऑलमोस्ट सिमिलर है, यहाँ पे 27,200 है और उसके अदर साइड 33,900 है। अगर यहाँ पे ब्रेकआउट होता है तो क्या होगा कि ये 31,000, 20,000, 79, 76,000 ये लोग यहाँ पे ट्रैप होंगे जो आपको 8,000 और फिर यहाँ पे इनको ट्रैप करके 8,200 तक जा सकते हैं। नीचे में क्या होगा कि हम यहाँ पे जैसे ही नीचे सस्टेन करने लगेंगे 7830 ये 27,000 एंड 9,000 ये यहाँ पे ट्रैप होंगे। 27,000 क्यों होंगे, क्योंकि आज ही यहाँ पे शॉर्ट किया है 50%, तो ये यहाँ पे ट्रैप होंगे और मार्केट आपका नीचे जा सकता है। तो उस हिसाब से आपको शॉर्ट करना है। 7500 आपका यहाँ पे सपोर्ट भी है। मेरा दूसरा स्टॉक है voltas. voltas में हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि ये जो स्टॉक है यहाँ पे सिमिलर ट्रेंड लाइन के पास से रिजेक्शन लेता है। अभी यहाँ पे देखेंगे तो आपको क्या देखने को मिल रहा है, एक यहाँ पे लोअर लो लगा था, अब जाके कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट हुआ है। ब्रेकआउट के बाद क्या है कि यहाँ पे सस्टेन नहीं कर रहा है ये लेवल 830। हमने एक बेरिश कैंडल देख लिया 830 से 817 का क्लोज 18 यानी लोअर एंड पे क्लोज हुआ है। इनकेस अगर ये यहाँ पे वापस ये लेवल के नीचे 814 के नीचे सस्टेन करने लगता है, ये यहाँ पे क्विक फॉल दे सकता है नीचे की साइड। ये क्या होता है कि आपका फिल ब्रेकआउट के हिसाब से, जैसे यहाँ पे अगर आप ड्रॉ करते हो इस लेवल पे, यहाँ पे आपका कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट, तो यहाँ पे देखेंगे तो क्या होता, ब्रेकआउट हुआ, सस्टेन नहीं किया तो क्या हुआ, दो कैंडल ने ही इसका लो लगा दिया था। तो सिमिलर आपको यहाँ पे मिल सकता है कि जब भी ब्रेकआउट फेल होता है एक सेल ऑफ क्विकली आता है, तो ये ध्यान में रखना है और आपको शॉर्ट करना है 814 के नीचे 786 एंड 737 आपका टारगेट होना चाहिए। ऑप्शन चेन की बात करें तो voltas, ओके, तो voltas में पहले पुट की साइड देख लेते हैं, जहां पे हमें इन द मनी में अभी इतना इंक्रीज देखने को नहीं मिल रहा है जितना हमें एट द मनी से थोड़ा नीचे हमें, यानी 800 पे देखेंगे तो सपोर्ट के लिए हमें हाईएस्ट ओआई देखने को मिल रहा है जहाँ पे 45,000, 820 पे हमें 58,000 शॉर्ट होता हुआ दिखा है, जबकि इन द मनी 810 पे कॉल 37 लाख 37,800 हमको शॉर्ट होता हुआ दिखा है। तो अभी के हिसाब से लोगों ने क्या किया है, स्ट्रेडल बनाया हुआ है 820 का, जिसका टोटल है अभी यहाँ पे 42। इसको 42 करें तो माइनस यहाँ पे जो हमारा नीचे का टारगेट है 780 के आसपास, ऊपर 860 के आसपास। तो आपको ध्यान में रखना है कि अगर ये गैप डाउन ओपन होता है या 814 के नीचे सस्टेन करता है तो ये one lakh five thousand, two lakh twenty five thousand and one lakh thirty two thousand ये ट्रैप होंगे जो आपको फर्दर नीचे लेके जाएंगे 780 से लेके 740। 740 आपका यहाँ पे टू लाख के आसपास है जहाँ पे आपको सपोर्ट मिलेगा। ऑपोजिट अगर 850 के ऊपर सस्टेन किया तो शॉर्ट कवरिंग आपको देखने को मिलेगी जो आपको 900 के तक लेके जा सकती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर जैसे इसके ऊपर ब्रेकआउट हुआ, ये क्या करेगा, यहाँ पे ये अटेम्प्ट करेगा इसके ऊपर यहाँ पे क्लोज देने का, ये 875 और फिर यहाँ पे कंसोलिडेशन करके ये 933, इस हिसाब से, जिस हिसाब से आप यहाँ पे देख रहे हो कि मार्केट क्या किया, फॉल किया, अभी यहाँ पे कंसोलिडेशन किया तो यहाँ पे आ सकता है, फिर कंसोलिडेशन करके इस तरह से, तो ये भी एक पैटर्न बन सकता है अगर ये क्लोज होने में कामयाब हो गया 830 के ऊपर। तो दो लेवल ध्यान में रखना है, 814 एंड 830। इसमें भी आपका यहाँ पे देखेंगे तो जो रिस्क एंड रिवॉर्ड बनता है, रिस्क हमारा रहेगा कितना, 15 पॉइंट के आसपास, उसके सामने हमारा यहाँ पे टारगेट रहेगा 44, 45 पॉइंट के आसपास। लोअर, लंबा टारगेट देखेंगे अगर यहाँ से 814 से लेके 40 तो 60 प्लस 15 आ रहा है, वो हो रहा है करीबन 75 पॉइंट्स के आसपास। तो वन इस टू फाइव इसमें भी यहाँ पे आपको टारगेट मिल सकता है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का ये वीडियो पसंद आया होगा, कुछ अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर करो दोस्तों। थैंक यू, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.